एक तो आलू, ऊपर से मेथी और इन दोनों का पराठा, कसम से मज़ा ही आने वाला है। हेलो my dear smart jobs, कैसे हैं आप आज? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे। तो मैं हूँ sweta और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ आलू मेथी का लाजवाब पराठा। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने तीन से चार उबले हुए आलू ले लिए हैं, जिन्हें मैं ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ। आप चाहें तो हाथों से मैश भी कर सकते हैं, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको एक टिप दूंगी, जब आलू जैसे उबल करके आते हैं तब आप इनको छीलते हैं, उसी समय आप इनको मैश कर ले तो बहुत ही ईजीली और एकदम makhan malai जैसे ये मैश हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने जो, जो आलू हैं ये रखे हुए थे मेरे पास, तो इसलिए मैं इनको ग्रेट कर रही हूँ, क्योंकि रखे हुए आलू जो होते हैं ना वो एकदम से ना बिल्कुल अच्छे से नहीं मैश होते हैं। तो यहाँ पे हमारे जो आलू हैं वो अच्छे से मैश होकर के तैयार हो गए हैं। तो इन्हें हम रख देते हैं साइड में। और इधर मैंने ले ली है मेथी। तो यहाँ पे मैंने एक बंच मेथी ली थी जिसकी मैंने लीव्स को अलग कर दिया है। आ, मतलब छोटी छोटी डंडियाँ मैंने रख ली हैं, बड़े बड़े वो जो मोटे मोटे <laughs> डंडे टाइप के होते हैं ना उनको हटा दिया। इनको अच्छे से मैंने धो लिया है और अब हम इसको काट लेंगे। तो पत्तेदार सब्जियों को जब भी काटे तो एक गो में ही काटे, मतलब एक जगह पे एक ही बार चाकू लगाए। ये नहीं कि एक ही जगह पे आप तीन चार बार चाकू लगा रहे हैं। अगर आप तीन चार बार एक ही जगह पे चाकू लगाओगे ना तो वहाँ पे जो आपकी पत्तियाँ हैं वो ब्लैकिश हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप बंच को इस तरीके से बीच में से पहले काट दें, उनको इस तरीके से फोल्ड कर दें और अब आप बिल्कुल परफेक्ट पत्ती काट सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो मेथी है बहुत ही बढ़िया तरीके से कट चुकी है। तो अब हम आ जाते हैं परात की तरफ। तो यहाँ पे हमने दो कप गेहूं का आटा ले लिया है और अब हम इसमें ये कद्दूकस किए हुए आलू डाल देंगे, कटी हुई मेथी डाल देंगे। और अब आते हैं हम मसालों की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक टीस्पून अजवाइन डालनी है, क्योंकि पराठा पूड़ी कुछ भी बनाएं तो अजवाइन तो जानी ही चाहिए। तो इनको इस तरीके से क्रश करके डालेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है वो रिलीज़ हो जाए। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं एक टीस्पून नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। कुटी हुई लाल मिर्च डाल दें। यहाँ पे आप हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो तो और भी ज़्यादा फ्लेवर देगी। तो अब हम इसमें दही डालेंगे। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच दही डाल रही हूँ। दोस्तों दही ज़रूर डालिएगा इस रेसिपी में, आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो अब बहुत ज़्यादा फ्लेवर्स हम इसमें नहीं डालेंगे। मेथी और आलू इनका खुद का अपना बहुत ही बढ़िया फ्लेवर होता है, तो बहुत ज़्यादा मसाले शसाले डाल करके हम फ्लेवर्स को कंफ्यूज नहीं करेंगे। तो अब हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे और इसका बिल्कुल जैसे रोटी पराठे का जो हम आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो आटा है वो बिल्कुल डन है। तो अब हम इसको ढक करके करीबन 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे फूलने के लिए।
तो यहाँ पे हो चुके हैं पंद्रह मिनट और हमारा जो आटा है वो बहुत ही अच्छे से रेस्ट करके तैयार हो चुका है। तो अब हम करते हैं तैयारी अपने पराठों के लिए। तो यहाँ पे हम एक लोई ले लेंगे, जितना भी बड़ा या जैसा भी मोटा आपको पराठा पसंद हो उस हिसाब की आप लोई ले लें। उसको इस तरीके से गोल कर लें, थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे। तो न्यू कमर्स के लिए बता दूं मैं, आप स्क्रीन पे ये लोई का साइज़ देख सकते हैं। ये एक मीडियम साइज़ के पराठे के लिए बिल्कुल परफेक्ट होती है। तो अब लोई के ऊपर हमने हल्का सा सूखा आटा लगा दिया है और अब हम रोलिंग पिन की मदद से इसको गोल गोल बेल लेंगे। गोल नहीं भी बेल रहा है तो कोई बात नहीं, <laughs> अगर नहीं गोल मिले तो आप किसी ना बड़े कटोरे से ना इसको काट करके गोल शेप दे दीजिएगा। ये नहीं कि मतलब आपका गोल नहीं मिला तो आप छोटा सा दिल छोटा करके बैठ जाएं और फिर बोले कि हाय राम हम तो कुछ बना ही नहीं सकते। घर का बनाइए, अपने हाथ से बनाइए, आपको प्राउड फीलिंग आएगी। मैं तो इतने सालों से बना रही हूँ, अभी भी मेरे से गोल नहीं बन पाता है, तो उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं बिल्कुल गोल नहीं है मेरा पराठा। तो अब हम इसको तवे के ऊपर डाल देंगे। तो तवा ऑलरेडी हमारा गर्म है, कभी भी ठंडे तवे के ऊपर पराठा या रोटी कुछ भी नहीं डालना होता है। तो यहाँ पे हमारा जो तवा था वो मीडियम गर्म था। फ्लेम को हम इस समय मीडियम से हाई के बीच में एडजस्ट करते रहेंगे और जब पराठे का जो रंग है ऊपर से हल्का सा चेंज हो जाएगा तब हम इसको पलट देंगे। इस तरफ से भी हम पराठे को एक से डेढ़ मिनट के लिए सेक लेंगे और एक से डेढ़ मिनट बाद जब इसका रंग हल्का हल्का चेंज होने लग जाएगा तब हम इसके ऊपर ऑयल लगाएंगे। अभी तक हमने इसके ऊपर ऑयल या देसी घी बिल्कुल भी नहीं लगाया था। ऑयल, देसी घी जो भी आपकी चॉइस हो आप वो लगा सकते हैं। और फिर हम इसको पलट देंगे। इसी तरीके से गोल्डन स्पॉट्स आने तक हम इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे और आपका बहुत ही बढ़िया इसको आप नाश्ता कह सकते हैं। आप इसको मेन कोर्स मील में भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। दोस्तों इसको कन्विंस करने की मुझे आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आलू और मेथी का कॉम्बिनेशन कितना ज़्यादा टेस्टी होता है ये तो सभी को पता है। तो यहाँ पे हमारा बहुत ही बढ़िया करारा सुनहरा पराठा सिक करके तैयार हो गया है। तो अब मैं इसको कर देती हूँ सर्व। तो यहाँ पे हमारे सभी पराठे सिक करके तैयार हो गए हैं। तो हम तो चले अपने पराठे उड़ाने के लिए। अभी के लिए विदा लेते हैं, तब तक के लिए stay healthy, eat fresh and enjoy.